हाई एब्रीवन विल्कम टू माई चैनल ओम स्री किचन थमनेल देखके आपको पता चली गया होगा कि मैं आपके लिए लाई हूँ सूपर टेस्टी आम की रेसेपी अगर इस रेसेपी को आप एक बार बना के खा लेंगे गारंटी है हमारी की पूरी गर्मियों में आप इसी हाफ कट कर लेंगे फिर बड़े पीसों में इस तरह हम आपको कट करेंगे जरूरी नहीं है कि आप हापू सामीले जो सहर में आपके अब लेबल हूँ आम आपो ले सकते हैं बस आम अच्छे पके और मीठे होने चाहिए तो इस तरह हम दोनों आम को इस तरह कट कर लेंगे और जार में डालके फाइन से प्यूरी तयार करेंगे तो यह लीजे दोनों हमको हमने कट कर लिया जार का ढखकन बंद करेंगे और फाइन सा पेस्ट बना लेंगे पेस्ट बन के रेडी है तो अब यहाँ पे हम पेस्ट को साइड में रखेंगे चलते हैं नेस्ट प्रोसेस इसमें गैस में हमने बरतन रख दिया है ध्यान दीजेगा कि जो भी आप बरतन ले मोटे तले का होना चाहिए इसमें हमने एड़ कर दिया है एक चम्मच पानी आधा लिटर दूध तो दूध है फैट मिल्क टोन मिल्क दोनों में से कोई सब ही ले सकते हैं दूध को श्टेर क करेंगे हलका सा गरम होने देंगे जैसे दूध हलका सा गरम होगा तो हम पाउल में 5-6 चम्मच दूध निकाल के लेंगे दूध को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे तो यह लीजे दूध यहां पर पूरी तरह से ठंडा हो गया है इसमें हमाइड करेंगे दो चम्मच बन के अकॉर्डिंग कम जादा डाल सकते हैं जितना मेठा कम जादा आप खाना पसंद करते हों मिक्स करेंगे चीनी को मिल्ट होने देंगे तो यह लीजे चीनी यहाँ पे अच्छे से मिल्ट हो गई है इस श्टेज में गैस की फ्लेम लो रखेंगे जब हम कस्टड के घोल को ऐड करेंगे तुरन पिश्टेर करेंगे बिलग wurna हमें देरी नहीं करना है अगर मिक्स करने में देरी कर देंगे तो कस्टड के घोल में लंसग मुठ़ूलियां आ सकते हैं इस बात का आप खास ध्यान दीजेगा आप गैस की फ्लेम यहाँ पे हम low to medium रखेंगे कस्टड को डेर से दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि कस्टड हमारा बढ़िया सा गाढ़ा और थिक कसिस्टेंसी में आ जाए तो यह देखिए इस तरह तो अब यहाँ पे हम क्या गैस की फ्लेम बंद करेंगे कस्टड को रखेंगे साइड में अगर हम जादा कस्टड को पकाएंगे तो कस्टड ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा हो जाता है इस बात का आप खास ध्यान दीजिएगा तो अब यहाँ पे हमने साइड में रख लिया है पूरी तरह से ठ ठंडा होने देंगे इसके बाद हम फ्रीज में रखेंगे दो घंटे के लिए आप चाहें तो फ्रीज में 1 घंटे रखके भी सर्व कर सकते हैं तो यह लिजे यहाँ पे कस्टड पूरी तरह से ठंडा हो गया दो गब चिक कर रहे हैं कस्टड को हमने बाउल में ट्रास पर क के बाउल में फ्रीज में रख दिया था दोनों चीजें बिल्कुन ठंडी और चील्ड है अब यहां पर हम अच्छे से विक्सर से मिक्स कर लेंगे कस्टड को तो यह लीजिए सूपर टेस्टी हमारा मैंगो कस्टड मिक्स होके रेडी है तो अब आप चाहें तो आप इस तरह भी खा सकते हैं खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है लेकिन हम और भी सूपर टेस्टी बनाएंगे तो चलते हैं सर्विंग की ओर तो अब इसमें हम एड़ करेंगे छुटे-छुटे मैंगो चंग से कीन मानिये जब आप खाएंगे मुं में बाइट में चंग साएंगे बहुत ही टेस्टी कस्टड लगते हैं खाने में जरूर एड़ कीजेगा थोड़े से हम ड्राइफ रूट एड़ करेंगे इसमें काजू बादाम पिस्ते एक चैरी एड़ कर देंगे ताकि कस्टड खुब सूरत लगे तो इन गर्मियों में आप बनाए कस्टड की रेसेप बहुत है